हेलो दोस्तों, lucent rajasthan gk के डेली टॉप फिफ्टी क्वेश्चन में दोस्तों आपका welcome है दोस्तों। तो ये वीडियो का साठवां पार्ट दोस्तों, इससे पहले भी उनसठ पार्ट बनाए जा चुके हैं, वो भी आप चैनल पे जाके देख सकते हैं दोस्तों। तो सभी क्वेश्चन आपको रट लेना दोस्तों, बिल्कुल भी मिस नहीं करना पचास के पचास क्वेश्चन को, क्योंकि आने वाले सभी एग्जामों के लिए काफ़ी उपयोगी साबित होने वाले हैं ये क्वेश्चन, क्योंकि बार बार एग्जाम के अंदर पूछे जा रहे हैं दोस्तों। तो शुरू करते हैं दोस्तों आज की वीडियो। क्वेश्चन है, नया मकान बनाने पर उसके उद्घाटन की रस्म कहलाती है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, नांगल कहते हैं। जब कोई नया मकान बनाया जाता है और उसका उद्घाटन की जो रस्म है उसे नांगल कहते हैं। नेक्स्ट है, वह कौन सी जाति है जिसके लोग उठाने हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब, कहार जाति के लोग पालकी उठाने का कार्य करते हैं। नेक्स्ट है, कौन सा नाक से संबंधित आभूषण है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब, चौप आभूषण है, जो कि नाक से संबंधित आभूषण है। नेक्स्ट नेक्स्ट, मुरकियां शरीर के कौन से भाग का आभूषण है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब, कान का आभूषण है मुरकियां शरीर के। नेक्स्ट है, निम्न में से हाथ के अंगूठे में पहने जाने वाली अंगूठी को कहते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब, इसे आरसी कहते हैं, जो अंगूठी हाथ के अंगूठे में पहनी जाती है। नेक्स्ट है, राजस्थान में सुरलिया आभूषण कहाँ पहना जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, कान में पहना जाता है सुरलिया आभूषण। नेक्स्ट है, शारदा एक्ट उन्नीस सौ उनतीस के द्वारा के लिए और युवक की न्यूनतम आयु तय की गई है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, बिल्कुल करेक्ट है। जो कन्या है उसकी आयु 18 वर्ष तय की गई है और युवक की आयु 21 वर्ष तय की गई है। जो उनतीस तो उन्नीस जो एक्ट है उन्नीस सौ उनतीस, उसमें अमेंडमेंट करके 18 वर्ष कर दी गई है कन्या की आयु और युवक की आयु 21 वर्ष कर दी गई है। नेक्स्ट है, 1832 में कानून बनाकर दास प्रथा को समाप्त करने वाला गवर्नर जनरल निम्न में से कौन था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर से लॉर्ड विलियम बेंटिंक था, जिसने कानून बनाकर 1832 ईस्वी में दास प्रथा को समाप्त कर दिया था। नेक्स्ट है, किस संस्कार के पश्चात ब्रह्म आश्रम की शुरुआत होती है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब, उपनयन संस्कार के बाद में ब्रह्माचार्य आश्रम की शुरुआत होती है। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है, आत्मसुख से आशय है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर द, तेज सर्दी में पुरुषों द्वारा ओढ़ा जाने वाला जो वस्त्र है उसे आत्मसुख वस्त्र कहते हैं। नेक्स्ट है, मेमंद क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, जो सिर का जो आभूषण होता है उसे हम मेमंद कहते हैं। नेक्स्ट है, गोरबंद आभूषण क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर द, ऊंट के गले का जो आभूषण होता है उसे गोरबंद आभूषण कहते हैं। नेक्स्ट है, अमरशाही है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर द, पगड़ी का प्रकार है अमरशाही। नेक्स्ट है, कौन सा वस्त्र ओढ़नी का प्रकार नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, जो ठमड़ा जो वस्त्र है वह ओढ़नी का प्रकार नहीं है। नेक्स्ट है, हाली प्रथा से आश्चर्य है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर से, खेतों व घरों में काम करने वाले बंधुआ मजदूरों को हाली प्रथा कहा जाता है। नेक्स्ट है, कौन सा संस्कार मनुष्य जीवन का अंतिम संस्कार माना जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब, अंत्येष्टि को माना जाता है मनुष्य जीवन का अंतिम संस्कार। नेक्स्ट है, मोसर क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब, राजस्थान में मृत्यु भोज की जो प्रथा है उसे हम मोसर कहते हैं। नेक्स्ट है, घर से शमशान तक अर्थी व परिवर्तित करते हैं उसे क्या कहते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब, उसे आदेटा कहा जाता है, जिसमें अर्थी और बेकुंठी की दिशा परिवर्तित करते हैं। नेक्स्ट है, राजस्थान के राजस्थान के ग्रामीण क्षेत्रों में सुबह के भोजन के लिए जौ के आटे में छाछ मिलाकर बनाया जाने वाला भोजन कहलाता है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर द, इस भोजन को राब कहते हैं। नेक्स्ट है, जागीरदारों में पहले लोग अपनी शादी में दहेज के साथ कुछ कुंवारी कन्याएं भी देते थे, इन्हें किन नाम से पुकारा जाता था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर द, इन्हें दावड़ी के नाम से पुकारा जाता था। नेक्स्ट है, तोरण मारना किसका प्रतीक है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब, विजय और शक्ति का प्रतीक है तोरण मारना। नेक्स्ट है, स्त्री पुरुषों को दास के रूप में रखने की परंपरा को क्या कहते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर द, इन्हें गोला कहते हैं। नेक्स्ट है, आदिवासी लोगों में प्रचलित लीला मोरिया संस्कार का संबंध है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर से विवाह से संबंधित है लीला मौर्य संस्कार आदिवासी जाति के लोगों में। नेक्स्ट है, कौन सा रिवाज विवाह से संबंधित नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर से नांगल रिवाज, जो कि नए घर का उद्घाटन किया जाता है उस टाइम पे किया जाता है, तो ये विवाह से संबंधित नहीं है। इसके अलावा बिंदोला, गठजोड़ा और डावरिया ये तीनों ही संस्कार विवाह से संबंधित है। नेक्स्ट है, आदिवासियों में कटकी वस्त्र पहना जाता है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर से अविवाहित युवतियों के द्वारा पहना जाता है कटकी वस्त्र। नेक्स्ट है, राजस्थान में पैरों की उंगलियों में पहना जाने वाला आभूषण है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब, बिछिया आभूषण पहना जाता है पैरों की उंगलियों में। नेक्स्ट है, विवाह से संबंधित रस्म है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर द, ये सभी मतलब कांकन, डोरडा, पहरावणी, बरी पाडला ये तीनों ही विवाह से संबंधित रस्में हैं। नेक्स्ट है, राजस्थान में जलवा पूजन की, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब, बच्चे के जन्म के कुछ दिन बाद किया जाता है जलवा पूजन। नेक्स्ट है, परंपरागत राजस्थानी वेशभूषा की पहचान है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, साफा है परंपरागत राजस्थानी वेशभूषा की पहचान है। नेक्स्ट है, राजस्थान में सागड़ी प्रथा क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर से जो हाली प्रथा होती है उसे हम सागड़ी प्रथा कहते हैं राजस्थान में। है, जहांगीर ने बूंदी के किस शासक को चित्रकला प्रेमी के कारण सर बुलंद राय की उपाधि दी? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, रतन सिंह को दी थी चित्रकला प्रेमी होने के कारण बुलंद राय की उपाधि जहांगीर के द्वारा। नेक्स्ट है, महाभारत के फारसी अनुवादन रजबनामा के चित्र किस शैली में बने हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, आमेर शैली में बने हुए हैं महाभारत के फारसी अनु, अनुवादन में रजबनामा के चित्र।
नेक्स्ट है, किस शैली में कागजी चित्र अधिक होने के कारण कागजी शैली कहलाती है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, किशनगढ़ शैली को कागजी शैली भी कहते हैं। नेक्स्ट है, मारवाड़ स्कूल चित्रकला शैली का प्रमुख चित्र कौन सा है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, उत्तराध्ययन सूत्र है प्रमुख चित्र। नेक्स्ट है, दरबारी दृश्य, जुलूस के दृश्य आदि किस चित्र शैली में दिखाया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, कोटा चित्र शैली में दिखाया गया है दरबारी दृश्य और जुलूस के दृश्य। नेक्स्ट है, अलवर के किस चित्रकार को master of nature and living objects कहा जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है option number A, Devaki Nandan Sharma को कहा जाता है master of nature and living object. Next है, जर्मन के चित्रकार ए एच मुलर ने जिसका चित्रण बनाया है वह है। तो इसका करेक्ट आंसर है option number C, Maharana Pratap का चित्र बनाया है जर्मन के चित्रकार ए एच मुलर ने। नेक्स्ट है, चित्रकला संस्थान टखमण 28, तुलिका कला परिषद, सरस्वती भंडार आदि स्थित है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, उदयपुर में स्थित है टखमण 28, तुलिका कला परिषद और सरस्वती भंडार। नेक्स्ट है, चित्रकला संस्थान धोरा तेरा पुस्तक प्रकाशन स्थित है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, जोधपुर में स्थित है धोरा और चितेरा पुस्तक प्रकाशन। नेक्स्ट है, राजस्थान में आधुनिक चित्रकला का जनक माने जाते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर है option number A, master Kundan Lal Mistry को माना जाता है आधुनिक चित्रकला का जनक। नेक्स्ट है, जयपुर के किस चित्रकार के चित्र जापान के फुकुओका म्यूजियम में रखे गए हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट है, सुरजीत कौर के, जो कि जयपुर के एक चित्रकार है, उनके चित्र रखे गए हैं जापान के फुकुओका म्यूजियम में। नेक्स्ट है, गांव के चितेरे के रूप में जाने जाते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए भूर सिंह शेखावत को जाना जाता है गांव के चितेरे के रूप में। नेक्स्ट है, राजस्थानी चित्रकला का प्रारंभ माना जाता है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी गुर्जर अपभ्रंश से माना जाता है राजस्थानी चित्रकला का प्रारंभ। नेक्स्ट है, मेवाड़ शैली में पंचतत्व का अनुवादित चित्र कलीला दमना किस चित्रकार द्वारा बनाया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी नरुद्दीन के द्वारा बनाया गया है कलीला दमना चित्र। नेक्स्ट है, राजस्थानी विचारधारा की चित्र शैली का प्रारंभिक केंद्र बिंदु है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी बूंदी शैली है चित्रकला का प्रारंभिक केंद्र। नेक्स्ट है, किस शैली का विकास मेवाड़ शैली प्लस ब्रज शैली के मिश्रण से हुआ है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी नाथद्वारा शैली का हुआ है विकास मेवाड़ शैली और ब्रज शैली के मिश्रण से। नेक्स्ट है, राजस्थानी चित्रकला शैली का स्वर्णकाल माना जाता है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी सत्रहवीं व अठारहवीं शताब्दी माना जाता है चित्रकला शैली का स्वर्णकाल। नेक्स्ट है, राजस्थानी चित्रकला का वर्गीकरण करने वाले आनंद कुमार स्वामी की पुस्तक थी। तो इसका करेक्ट आंसर है option number B Rajput paintings पुस्तक थी आनंद कुमार स्वामी की पुस्तक है, जिन्होंने राजस्थानी चित्रकला का वर्गीकरण किया है। नेक्स्ट है, गलत कथन छाटिए। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी सभी कथन सही है। इसमें ऑप्शन नंबर ए है पशु पक्षियों व प्रकृति चित्रण के कारण बूंदी शैली को पक्षी शैली भी कहते हैं, बिल्कुल सही है। ऑप्शन नंबर बी है शिकार के दृश्य होने के कारण कोटा शैली को शिकार शैली कहते हैं, बिल्कुल सही है। ऑप्शन नंबर सी है राजस्थानी चित्रकला अजंता चित्रकला शैली के रूप में विकास रूप है, ये ऑप्शन भी सही है। तो सारे ही ऑप्शन इसमें सही है दोस्तों। नेक्स्ट है असंगत छाटिए। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी किशनगढ़ शैली इसमें असंगत है।